नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में जल्द निकलेगी बम्पर वैकेंसी, सीएम Hemant ने उच्च स्तरीय बैठक में दिए निर्देश। Jharkhand के कई विभागों में खाली पड़े पदों को भरने के लिए जल्द वैकेंसी निकलने वाली है। इसको लेकर सीएम hemant सोरेन ने अधिकारियों संग उच्च स्तरीय बैठक की। बैठक के दौरान उन्होंने विभिन्न विभागों में रिक्त पदों को भरने को कहा। साथ ही अन्य पदों का सृजन कर नियुक्ति में आ रही अड़चनों को दूर करने का निर्देश भी दिया। बता दें, अधिकारियों से यह भी कहा गया कि कोरोना की वजह से राज्य में नियुक्ति प्रक्रिया प्रभावित न हो, इसको अधिकारी विशेष ध्यान रखें। राज्य में नियुक्ति प्रक्रिया को लेकर सीएम hemant सोरेन ने गुरुवार को उच्च स्तरीय बैठक कर अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि शिक्षा समेत सभी विभागों में खाली पड़े पदों को भरने की दिशा में कार्रवाई की प्रक्रिया तेज की जाए। इस दिशा में पदों के सृजन के साथ इसमें आ रही सभी तरह की अड़चनों को जल्द से जल्द दूर किया जाए। सीएम श्री सोरेन ने कहा कि सरकार का संकल्प है अधिक से अधिक युवाओं को राज्य में रोजगार उपलब्ध कराना है। ऐसे में हमें आप बताएं कि क्या राज्य में जल्द वैकेंसी आ सकती है, कोरोना की वजह से नियुक्ति प्रक्रिया प्रभावित हो सकती है या नहीं। आप अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य दें। मकर संक्रांति पर भी बारिश, सत्रह तक जारी रहेगी कड़ाके की ठंड। उत्तर दिशा से आ रही सर्द हवाओं के चलते Jharkhand शीतलहर की चपेट में है। बता दें, राज्य के कई जिलों में पारा पाँच डिग्री तक लुढ़क गया है। वहीं मकर संक्रांति यानी चौदह जनवरी को राज्य के दक्षिणी भाग में कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश देखी जा सकती है। इसके साथ ही तापमान में दो से चार डिग्री की गिरावट हो सकती है। इस वजह से ठंड बढ़ने के आसार हैं। बता दें, पिछले कई दिनों से बारिश, ओलावृष्टि और वज्रपात से परेशान Jharkhand के लोगों को राहत मिलने वाली है। राज्य में पश्चिमी विक्षोभ का असर कम होते ही राज्य के कई हिस्सों में बारिश से निजात मिलने की संभावना है, लेकिन 14 जनवरी को राज्य के दक्षिणी भाग में कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश देखी जा सकती है। पीएम सीएम की बैठक में सीएम Hemant ने कहा, सीमावर्ती क्षेत्रों से Jharkhand में बढ़ रहे संक्रमण। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले को लेकर उत्पन्न चुनौतियों और उससे निपटने की तैयारियों पर पीएम मोदी ने राज्यों के मुख्यमंत्रियों संग ऑनलाइन चर्चा की। इस उच्च स्तरीय बैठक में Jharkhand सीएम hemant सोरेन ने भी शिरकत की। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि जिस तरह से संक्रमित का आंकड़ा तेजी से बढ़ रहा है, उसको लेकर हमें बेहद सतर्क और सावधान रहने की जरूरत है। उन्होंने कोरोना से निपटने का सबसे सशक्त हथियार वैक्सीनेशन को बताया। कहा कि राज्य के सहयोग से एक बार फिर हम कोविड नाइन्टीन से जीतकर अवश्य निकलेंगे। वहीं सीएम hemant सोरेन ने कहा कि Jharkhand में संक्रमण के अधिकतर मामले राज्य के सीमावर्ती क्षेत्रों से आ रहे हैं। यहाँ भी निगरानी के साथ जांच की बेहतर व्यवस्था सुनिश्चित की जानी चाहिए।
सीएम Hemant ने पीएम मोदी से रखी खास बातें। पीएम सीएम की ऑनलाइन बैठक में सीएम hemant Soren ने कहा कि राज्य सरकार हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के साथ बेहतर प्रबंधन के जरिए कोविड 19 की पहली और दूसरी लहर को काफ़ी हद तक काबू किया है। उसी तरह तीसरी लहर को नियंत्रित करने के लिए सभी आवश्यक और ठोस कदम उठाए जा रहे हैं। स्कूल, कॉलेज, जिम, पार्क समेत वैसे सभी संस्थान और सार्वजनिक स्थल बंद कर दिए गए हैं जहां से संक्रमण के फैलने का खतरा अधिक है। भीड़ भाड़ नहीं लगे, इस दिशा में भी अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। इसके अलावा कोविड 19 महामारी से बचाव का सबसे तरीका सतर्क और सावधानी बरतना है। इस दिशा में लोगों को जागरूक करने के साथ उन्हें कोविड 19 दिशा निर्देश का पालन करने के लिए जागरूक किया जा रहा है। उन्होंने आशंका जाहिर करते हुए कहा है कि कुछ ऐसे लोग हैं जो वैक्सीन के दोनों डोज ले चुके हैं, उन्हें लगता है कि वे अब संक्रमित नहीं होंगे। तीसरी लहर को लेकर नहीं है कोई अफरा तफरी, सीएम Hemant. सीएम Hemant ने कहा है कि Jharkhand में भी कोरोना संक्रमण के मामले तेजी से बढ़े हैं, लेकिन इससे निपटने के लिए सरकार ने जो कार्य योजना बनाई है उस वजह से कहीं भी किसी तरह का अफरा तफरी और भय का माहौल नहीं है। उन्होंने कहा कि 25 दिसंबर से अब तक कोरोना संक्रमण की वजह से राज्य भर में 34 मौतें हुई है, लेकिन इसमें से 24 वैसे लोग शामिल हैं जिनकी उम्र 60 वर्ष से ज़्यादा थी। इसके अलावा अन्य मृतक भी किसी न किसी को गंभीर बीमारी से ग्रसित थे। किसी भी व्यक्ति की मौत सिर्फ कोरोना की वजह से नहीं हुई है। बता दें, बैठक में सीएम श्री सोरेन ने राज्य सरकार द्वारा कोरोना संक्रमण से निपटने के लिए की गई तैयारियों को साझा करते हुए कहा कि कोरोना के शुरुआती चरण में यहां के हॉस्पिटल और अन्य स्वास्थ्य केंद्रों में 2500 बेड थे, जो आज बढ़ाकर 25,000 हो गई है। दारोगा लालजी यादव सुसाइड की उच्च स्तरीय जांच की मांग, मिथिलेश ठाकुर। पलामू के नवा बाजार थाना में दारोगा लालजी यादव की संदेहास्पद मौत की उच्च स्तरीय जांच की मांग उठने लगी है। बता दें, इसी कड़ी में Jharkhand के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने सीएम hemant Soren को पत्र लिखकर उच्च स्तरीय जांच की मांग की है। मंत्री श्री ठाकुर ने सीएम के अलावा इसकी प्रति मुख्य सचिव एवं डीजीपी को भी भेजी है। पत्र में कहा गया है कि जिन परिस्थितियों में दरोगा लालजी यादव ने सुसाइड की है, उसे लेकर पूरे पलामू प्रमंडल समेत राज्य के अन्य जगहों में भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो गई है। इस मामले को लेकर लोग अपने अपने तरीके से आकलन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस घटनाक्रम से उपजे विवाद एवं भ्रम की स्थिति पर राज्य सरकार इन दोनों मामलों को लेकर उच्च स्तरीय जांच कराए ताकि दरोगा लालजी यादव के परिजनों को न्याय मिल सके। मकर संक्रांति पर शुक्रवार को बाबा पर चढ़ेगा तिल, शाम छह बजे संक्रांति। मकर संक्रांति के अवसर पर देवघर के बाबा मंदिर में बाबा बैद्यनाथ पर शुक्रवार सुबह की पूजा में तिल अर्पित की जाएगी तथा तिल का भोग एक माह तक लगाया जाएगा। वहीं पूरे माह मंदिर कार्यालय स्थित श्री यंत्र मंदिर में खिचड़ी का भोग लगने के बाद भक्तों के बीच प्रसाद का वितरण भी किया जाएगा। बता दें, हर दिन इस भोग को पुजारी सिंगारी परिवार के द्वारा बनाया जाएगा। यह जानकारी मंदिर स्टेट पुरोहित श्रीनाथ पंडित ने दी है।
उन्होंने बताया कि कोई भी तिथि बाबा मंदिर में उदया तिथि के अनुसार मनाने की परंपरा है। चौदह जनवरी को तिथि का प्रवेश शाम छः बजे होगा तथा रात बारह बजे तक समाप्त हो जाएगा, लेकिन पुण्य काल दिन बारह बजे से ही शुरू हो जाएगा, जो रात बारह बजे तक रहेगा। पुण्य काल को ही उदया तिथि मानी जाती है, इसलिए शुक्रवार को ही बाबा भोलेनाथ को मकर का भोग अर्पित किया जाएगा। डायन बिसाही के नाम पर सिमडेगा में महिला को जिंदा जलाने की कोशिश, रिम्स रेफर। सिमडेगा जिला के ठेठई टांगर थाना क्षेत्र के कुडपानी डीपा टोली में ग्रामीणों की जागरूकता से मॉब लिंचिंग की एक घटना टल गई है। बता दें, कुडपानी कॉलोनी टोली निवासी झरियो देवी अपने पति के साथ सामाजिक कार्यक्रम में भाग लेने के लिए कोनमेंजरा डीपा टोली गई थी। डीपा टोली में कुछ ग्रामीणों ने डायन बिसाही का आरोप लगाकर झरियो देवी को मारपीट कर घायल कर दिया। इसके बाद घर के पास ही उसे पुआल रखकर जिंदा जलाने की कोशिश की, लेकिन ग्रामीणों की तत्परता ने झरिया देवी की मौत के मुंह से बाहर निकाला। इस घटना की जानकारी तत्काल ठेठई टांगर थाना प्रभारी को दी गई। इसके बाद पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए घटनास्थल पर पहुंचकर झरियो देवी को बेहतर इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद गंभीर स्थिति को देखते हुए Ranchi रिम्स रेफर कर दिया गया। गुमला के घाघरा में सड़क से 20 फीट नीचे गिरी बस, 30 यात्री घायल। गुमला से 40 किलोमीटर दूर घाघरा प्रखंड के आदर मौनी दह पुल के समीप गुरुवार की शाम यात्रियों से भरी महालक्ष्मी बस मुख्य सड़क से 20 फीट नीचे गिरी है। बता दें, बस में करीब 40 यात्री सवार थे, जिसमें 30 यात्री को चोट लगी है। पाँच यात्रियों की गंभीर चोट लगी है। सभी घायलों को गुमला, बिशुनपुर और घाघरा अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें, बस गुमला से बिशुनपुर प्रखंड के बनालता जा रही थी, तभी मौनीदह पुल के समीप तीखा मोड़ और अधिक ढलान होने के कारण चालक ने अपना संतुलन खो दिया। Jharkhand में गुरुवार को कोरोना के सैंतालीस सौ तिरपन नए केस मिले हैं, जबकि अट्ठाईस सौ एक मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। वहीं आठ मरीज की मौत हुई है। Jharkhand में गुरुवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या तीस हज़ार नौ सौ नवासी है। भारत में दो लाख बयालीस हज़ार छः सौ बत्तीस नए केस मिले हैं, जबकि एक लाख तीन हज़ार आठ सौ तिरासी मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बारह लाख छियासठ हज़ार नौ सौ छः है। कोरोना के ताज़ा आंकड़े जानने के लिए शाम पाँच बजे का news देखना ना भूले। जेपीएससी में भर्ती 22 जनवरी से करे आवेदन। राज्य के मेडिकल कॉलेजों में सहायक प्राध्यापकों के विभिन्न पदों पर नियुक्ति होगी। इसी तरह स्वास्थ्य विभाग के अधीन माइक्रोबायोलॉजिस्ट तथा फूड एनालिस्ट के पद पर भी नियुक्ति होगी। बता दें, स्वास्थ्य विभाग की अनुशंसा पर Jharkhand लोक सेवा आयोग ने इन पदों पर नियुक्ति के लिए अलग अलग अधिसूचनाएं जारी कर दी है। तीनों पदों के लिए एक दो दिनों में विस्तृत विज्ञापन जारी होगा, जिसमें कुल पदों तथा नियुक्ति हेतु आवश्यक योग्यता व शर्तों का जिक्र होगा। अब तक की सूचना के अनुसार सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति के लिए उन्नीस जनवरी से आठ फरवरी तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे।
सातवीं जेपीएससी मुख्य परीक्षा पर रोक लगाने से कोर्ट का इनकार। Jharkhand हाई कोर्ट ने सातवीं जेपीएससी की मुख्य परीक्षा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। बता दें, गुरुवार को सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत ने कहा कि प्रार्थी को कोई अंतरिम राहत नहीं दे सकता, क्योंकि यह मामला अभी एकल पीठ के यहाँ सुनवाई के लिए लंबित है। अदालत ने सातवीं जेपीएससी की मुख्य परीक्षा पर रोक से इनकार करते हुए प्रार्थी से अपील को खारिज कर दिया है। बता दें, अदालत ने मुख्य परीक्षा की तिथि 28 जनवरी से पहले एकल पीठ को इस मामले में आदेश पारित करने का निर्देश दिया। वैक्सीनेशन को लेकर Jharkhand के लिए अच्छी खबर। Jharkhand में पहली डोज के टीकाकरण का आंकड़ा दो करोड़ डोज पार कर गया है। यहां अब तक दो करोड़ से अधिक लोगों को पहली डोज का टीका लग चुका है। बता दें, इसमें पंद्रह से अठारह वर्ष के किशोरों को लगाई गई वैक्सीन भी शामिल है। राज्य में गुरुवार को शाम छह बजे तक दो करोड़ ग्यारह हजार आठ सौ सात लोगों को पहली तथा एक करोड़ बीस लाख सड़सठ हजार पाँच सौ तिरानवे लोगों को दोनों डोज का टीका लग चुका था। भले ही दो करोड़ लोगों को पहली डोज का टीका लगाकर राज्य ने कोरोना टीकाकरण में एक और बड़ी उपलब्धि हासिल कर ली है, लेकिन राज्य में अभी तक लगभग अस्सी प्रतिशत वयस्कों को ही पहली डोज लग सकी है, जबकि स्वास्थ्य विभाग ने पंद्रह जनवरी तक कम से कम पहली डोज के शत प्रतिशत टीकाकरण करने का लक्ष्य सभी जिलों को दिया था। Jharkhand में आईपीएस के पद बढ़ेंगे। Jharkhand में आईपीएस का कैडर पोस्ट बढ़ेगा। इस वर्ष आठ नए पद सृजित हो रहे हैं, जिस पर सरकार ने सहमति दे दी है। अब इससे संबंधित प्रस्ताव केंद्र को भेजा जाएगा ताकि इस पर विचार हो सके। राज्य से भेजे गए दो प्रस्ताव को केंद्र ने विधि सम्मत नहीं होने का हवाला देकर वापस कर दिया है। उक्त प्रस्ताव में वर्तमान कैडर पोस्ट के दस फीसदी से ज़्यादा का प्रस्ताव केंद्र को भेजा गया था। बता दें, राज्य में आईपीएस संवर्ग में कुल एक सौ उनचास सृजित पद हैं। आठ नए पद जुड़ने के बाद सृजित पदों की संख्या एक सौ सत्तावन हो जाएगी। श्रमिक मित्रों को हाई कोर्ट ने हटाने के आदेश पर लगाई रोक। Jharkhand हाई कोर्ट के justice doctor S N Pathak की अदालत में गुरुवार को श्रमिक मित्रों की सेवा समाप्त करने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने राज्य सरकार के उस आदेश पर रोक लगा दी है, जिसके तहत तीन साल तक सेवा पूरी करने वाले प्रखंड स्तरीय श्रमिक मित्रों की सेवा समाप्त कर उनके बदले पंचायत स्तर पर नियुक्ति करने का निर्देश दिया गया है। बता दें, इस संबंध में अल्फ्रेड खलखो एवं अन्य की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई। याचिका में कहा गया कि श्रमिक मित्रों की प्रखंड में नियुक्ति 2015 में असंगठित क्षेत्र के मजदूरों के कल्याणकारी योजना का लाभ दिलाने के लिए की गई थी। एक मजदूर के निबंधन पर उन्हें मात्र पंद्रह रुपये मिलते थे। पचास से अधिक का निबंधन करने पर मात्र पाँच रुपये अतिरिक्त मिलते हैं। सरकार इनका मानदेय नहीं बढ़ा रही है। उधर सरकार ने प्रखंड स्तर के श्रमिक मित्रों के बदले पंचायत स्तर पर नियुक्ति कर रही है।
कृषि योजनाओं को लेकर आमने सामने बीजेपी और Jharkhand सरकार। पूर्व कृषि मंत्री रणधीर सिंह ने राज्य सरकार पर किसानों की अनदेखी का आरोप लगाया है। गुरुवार को प्रदेश भाजपा कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग की सहमति गिनाई। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार केंद्र की योजनाओं को भी धरातल पर नहीं उतार पा रही है। यह भी कहा कि कृषि मंत्री बादल पत्रलेख की अपने विभाग और अधिकारियों पर पकड़ ही नहीं है। उन्होंने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की चर्चा करते हुए कहा, इस योजना के तहत केंद्र की ओर से किसानों को छह हजार रुपये सालाना दिए जा रहे थे। इस योजना की शुरुआत से अब तक Jharkhand के किसानों के खाते में दस किस्त आ चुकी है। पूरे Jharkhand में इकतीस लाख इक्यावन हजार किसानों का डेटा अपलोड करने का काम हुआ था। Jharkhand के 28 आईएएस और 5 आईपीएस बने चुनाव पर्यवेक्षक। गोवा, मणिपुर, पंजाब, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए Jharkhand के 28 आईएएस और 5 आईपीएस अधिकारियों को चुनाव पर्यवेक्षक बनाया है। इसके लिए 14 जनवरी को केंद्रीय पर्यवेक्षकों के लिए वर्चुअल मीटिंग आयोजित की गई है। बता दें, मंत्रिमंडल निर्वाचन विभाग के निर्वाचन सदन में वर्चुअल ब्रीफिंग मीटिंग के लिए व्यवस्था की गई है। इसमें भाग लेने के लिए संबंधित आईएएस और आईपीएस अधिकारी को संयुक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी हीरालाल मंडल ने पत्र भेज दिया है। एक करोड़ की रंगदारी मांगने वालों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। Ranchi पुलिस ने जेल में बंद गैंगस्टर सुजीत सिन्हा और अमन साव के नाम पर एक करोड़ की लेवी मांगने के मामले में आरोपी को बिहार के मधुबनी से गिरफ्तार किया है। बता दें, गिरफ्तार आरोपी का नाम आशीष कुमार पाठक है और वह आदित्यपुर सरायकेला खरसावां का रहने वाला है। पूरे मामले का खुलासा करते हुए ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने बताया कि नगरी निवासी व्यवसायी डॉक्टर संदीप कुमार राय से बीते तेईस दिसंबर को फोन पर एक करोड़ की रंगदारी मांगी गई थी। फोनकर्ता ने गैंगस्टर सुजीत व अमन साव के नाम पर रंगदारी की रकम मांगी थी। इस मामले में नगरी थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई थी। सरकारी कर्मियों की प्रोन्नति पर रोक का आदेश हाई कोर्ट में रद्द, अढ़ाई लाख को होगा लाभ। Jharkhand में राज्य सरकार के कर्मचारियों की प्रोन्नति पर रोक के आदेश को गैरकानूनी बताते हुए Jharkhand हाई कोर्ट ने इसे रद्द कर दिया है। बता दें, justice doctor S N Pathak की अदालत ने सरकार को चार सप्ताह में वैसे लोगों को पदोन्नति देकर कोर्ट को सूचित करने का भी निर्देश दिया है जिनकी अनुशंसा डीपीसी में हो गई है। अदालत ने कहा है कि प्रोन्नति पर रोक के आदेश को सरकारी आदेश नहीं माना जा सकता। न तो यह राज्यपाल का आदेश और न ही प्रोन्नति पर रोक का कोई कारण बताया गया। यह आदेश एक विभाग के प्रधान सचिव की ओर से जारी की गई है। इस आदेश पर प्रोन्नति लंबित नहीं रखी जा सकती। यह आदेश उन रिटायर कर्मियों पर भी लागू होगा जिनकी प्रोन्नति की सिफारिश डीपीसी ने कर दी है, लेकिन अधिसूचना जारी नहीं होने के कारण वह बिना प्रोन्नति के ही रिटायर हो गए हैं।
ऊर्जा मित्रों द्वारा निर्गत बिजली बिल होगा मिलान। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड की ऑनलाइन समीक्षा बैठक गुरुवार को Ranchi एरिया बोर्ड कुसई में हुई। बैठक में कार्यपालक विद्युत अभियंता, सहायक विद्युत अभियंता और कनीय विद्युत अभियंता के अलावा राजस्व कर्मी भी शामिल हुए। अध्यक्षता एरिया बोर्ड के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव ने की। इस दौरान अधिकारियों को पांच सूत्री निर्देश दिए गए। इसमें ऊर्जा मित्रों के कार्यों की निगरानी होगी और अवर प्रमंडलवार नियुक्त किए गए सुपरवाइजरों की जवाबदेही तय की जाएगी। साथ ही प्रत्येक सुपरवाइजर हर दिन ऊर्जा मित्रों द्वारा निर्गत 25 से 30 बिलों का मीटर रीडिंग के साथ मिलान करेंगे। वहीं जिन ऊर्जा मित्रों के द्वारा बिजली बिल में गड़बड़ी की जाती है और शिकायत प्राप्त होती है, उसे कार्य से हटा दिया जाएगा। इस क्रम में शहरी ग्रामीण क्षेत्रों में समय पर बिजली बिल देने की भी बात कही गई है। सीबीएसई टेंथ ट्वेल्थ टर्म वन का रिजल्ट 15 जनवरी को हो सकता है जारी। सीबीएसई टर्म वन परिणाम 2022 बता दें, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और council for the Indian school certificate examination जल्द ही अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर कक्षा 10 और बारहवीं की टर्म वन बोर्ड परीक्षाओं के परिणाम घोषित करेंगे। कई मीडिया रिपोर्ट के अनुसार सीबीएसई और सीआईएससीई द्वारा 15 जनवरी तक टर्म वन के परिणाम घोषित करने की संभावना है। इसके बाद टर्म टू की डिटेल जारी की जाएगी। बता दें, रिजल्ट जारी होने की इस तारीख की सूचना आधिकारिक नहीं है। ये सूचना ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए सूत्रों के हवाले से दी जा रही है। होम आइसोलेशन किट और हेल्थ मॉनिटरिंग के लिए गृह रक्षक ऐप लॉन्च। कोरोना के बढ़ते संक्रमण के दौर में मरीजों को सुविधाएं देने के लिए जिला प्रशासन ने एक नई पहल शुरू की है। बता दें, बुधवार को प्रशासन ने जिले में कोविड 19 मरीजों के लिए गृह रक्षक ऐप लॉन्च किया है। बताया गया कि इस ऐप के जरिए होम आइसोलेशन मरीज अब ऐप के माध्यम से 24 घंटे ऑनलाइन चिकित्सीय सुविधा पा सकते हैं। इसके साथ ही होम आइसोलेशन किट रिक्वेस्ट और हेल्थ मॉनिटरिंग के लिए भी इस ऐप का इस्तेमाल किया जा सकता है। ऐप गृह रक्षक ऐप डाउनलोड करने के लिए क्यूआर कोड को स्कैन या लिंक के जरिए डाउनलोड किया जा सकता है। बेंगलुरु में बंधक बनी Jharkhand की छह बेटियां हुई मुक्त। मूसा बनी की हुनरमंद अंजलि पान अब खुश है। बता दें, उसकी घर वापसी सुनिश्चित हो गई है। कुछ घंटों में वह अपने परिवार से मिल सकेगी। Jharkhand की hemant Soren सरकार ने उसे बेंगलुरु से सुरक्षित मुक्त करा लिया है। अंजलि पान जैसी ही पोटका प्रखंड की अन्य छह युवतियां अपने घर लौट रही है। ये हुनरमंद बेटियां बताती है कि उन पर काफ़ी जुल्म ढाए गए, उन्हें बंधक बनाकर रखा गया, न ढंग से रहने की सुविधा दी गई, न ही खाने की व्यवस्था थी।
Jharkhand पंचायत चुनाव के लिए उम्मीदवारों की खर्च करने की राशि तय। राज्य निर्वाचन आयुक्त डीके तिवारी ने त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में उम्मीदवारों द्वारा उपगत एवं प्राधिकृत निर्वाचन व्यय की अधिसीमा निर्धारित कर दी है। उन्होंने कहा है कि त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के निर्वाचन के संबंध में उम्मीदवारों द्वारा उपगत एवं प्राधिकृत निर्वाचन व्यय की अधिकतम सीमा का निर्धारण पूर्व में राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा उन्नीस अगस्त पंद्रह को निर्धारित की गई थी। अब पंद्रह के पश्चात लगभग छः वर्ष बीत चुके हैं तथा इस अवधि में 2015 के पंचायतों के आम निर्वाचन के साथ साथ वर्ष 18 में उप निर्वाचन भी संपन्न कराए जा चुके। इन निर्वाचनों के दौरान निर्वाचन व्यय की अधिसीमा के पुनः निर्धारित हेतु आयोग ने इस विषय की गहन समीक्षा की एवं देश के अन्य राज्यों में विनिर्धारित निर्वाचन व्यय की अधिसीमा का भी अध्ययन किया। समीक्षा व अध्ययन के बाद आयोग इस निष्कर्ष पर पहुंचा है कि निर्वाचन संबंधी चुनाव प्रसार अभियान में नित नए नए प्रयोग एवं आयाम शामिल हुए। इलेक्ट्रॉनिक एवं प्रिंट मीडिया में नए नए आयाम जुड़ने के कारण चुनाव प्रचार अभियान में इनकी भूमिका महत्वपूर्ण हो गई। इसके अतिरिक्त महंगाई दर में वृद्धि हुई, जिसके कारण चुनाव प्रसार सामग्री महंगी हुई है। 25 लाख का इनामी पीएलएफआई नक्सली के खिलाफ पुलिस ने लगाए पोस्टर। नक्सली संगठन पीएलएफआई पर नकेल कसने के लिए पुलिस चौतरफा प्रयास कर रही है। एक ओर पुलिस पीएलएफआई के उग्रवादियों को गिरफ्तार करने में लगी हुई है, वहीं इसके नेटवर्क को ध्वस्त किया जा रहा है। बता दें, पीएलएफआई के लिए लेवी वसूलने और आवश्यक सामग्री पहुंचाने वाले को पकड़ा जा रहा है। इसके साथ अब पुलिस ने पीएलएफआई के उग्रवादियों के खिलाफ पोस्टर वार भी शुरू कर दी है। खूंटी जिला पुलिस द्वारा विभिन्न जगहों पर पीएलएफआई के इनामी उग्रवादियों की तस्वीर पोस्टर के जरिए सार्वजनिक की गई। बता दें, 25 लाख का इनामी पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप के अलावा 10 लाख का तिलकेश्वर गोप, 2 लाख का इनामी नक्सली संतोष कुंडला समेत अन्य कई नक्सलियों का पोस्टर पुलिस ने खूंटी के कारा प्रखंड क्षेत्र में लगाए हैं। धन्यवाद। Jharkhand सरकार को Jharkhand में भर्ती प्रक्रिया जल्द से जल्द करा लेना चाहिए या कोरोना को खत्म होने के बाद भर्ती प्रक्रिया शुरू होना चाहिए। हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। Thank you.